जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ ज्योतिष आचार्य डॉक्टर संध्या सक्सेना, उत्तराखंड हरिद्वार से आपका बहुत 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 स्वागत करती हूँ। आप सभी से उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और खुशहाल रह रहे होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी कि सिक्के का प्रयोग करके, यानी कि पैसे, सिक्का, यानी कि एक एक दो दो रुपए के सिक्के का प्रयोग करके आप किस तरीके से अपनी सच्ची मनोकामनाओं को पूरा कर सकते हैं। यूनिवर्स में हम किसी भी चीज़ को प्रयोग करके, चाहे वो हल्दी हो, नमक हो, चीनी हो, काली मिर्च हो, तुलसा हो, किसी भी चीज़ से हम अपनी इच्छा को पूरा कर सकते हैं। क्योंकि जो भी चीज़ें पदार्थ है, जो भी इस दुनिया में बनी है, चाहे वो किसी भी रूप में बनी हो, उसका प्रकृति से लिंक होता है। और वो लिंक ऐसा होता है कि प्रकृति हमें रास्ता दिखाती है। एक कहावत भी है, जहाँ चाह वहाँ रहा। आज सुबह एक लड़के ने मुझसे बोला था कि मैं किसी से बहुत प्यार करता हूँ, वो मेरी ही कास्ट की है, लेकिन उसके घर वाले शादी के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं क्योंकि उसके लिए एक बहुत ही हाई फाई अच्छा क्लास वन लड़का देखा जा रहा है और मैं क्लास वन लड़कों में नहीं आता हूँ, मेरे पास तो नौकरी भी सरकारी नहीं है, मैं तो प्राइवेट काम करता हूँ, इसलिए उसके घर वालों ने मेरे पापा से रिश्ता वापस करवा दिया। तो क्या मेरी उससे शादी हो पाएगी? तो मेरा आंसर था कि क्यों नहीं हो पाएगी, पहले ये बताओ। जहाँ चाहा है वहाँ रहा है। आपको पहले मन में इच्छा रखनी पड़ती है कि मुझे ये चाहिए, और उसके बाद शिद्दत से उस चीज़ के पीछे लगना पड़ता है कि yes I want this, I want this, I want this, I want this, I want this. जब आप लगातार इस चीज़ के पीछे पड़ जाते हो, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, तब प्रकृति सोचती है कि यार ये तो पीछे पड़ गया इस चीज़ के, तब वो चीज़ आपको मिलना नसीब होती है। आज से कुछ वर्षों पहले, लगभग एक डेढ़ साल पहले, दो साल पहले, मैं हमेशा एक ड्रीम करती थी कि मैं कभी ना कभी बाहर ज़रूर जाऊंगी, मुझे इंडिया से बाहर जाना है, मुझे जाना है, मुझे जाना है, चाहे मुझे एक बार जाऊं और ऐसे नहीं जाऊंगी, अगर मैं जाऊंगी तो एक अवार्ड लेके आऊँगी वहाँ से। मैं हमेशा से ही मन में एक विश्वास के साथ रहती थी कि काश कुछ ऐसा हो कि मुझे इंडिया से बाहर से भी नवाजा जाए, किसी मतलब लोग मेरे को वहाँ तक मेरी प्रतिष्ठा जाए और लोग मुझे वहाँ पे मेरे को अवार्ड दें किसी भी बात को लेके, जो भी मैं काम करती हूँ, चाहे सोशल वर्क करती हूँ, चाहे मैं एस्ट्रोलॉजी का काम करती हूँ, लेकिन ये मन में मेरी हमेशा से एक चाह थी कि कोई रास्ता तो होगा कि मुझे भी एक रास्ता दिखे और मेरा भी ये जो इच्छा है वो पूरी हो, मैं बाहर जाऊँ, बाहर से अपना एक अवार्ड लेके आऊँ। वो बार बार एक मैसेज मेरी लाइफ में बार बार आ रहा था और मैं बार बार यूनिवर्स से करती, पक्का एक ना एक दिन मैं विदेश जाऊंगी और अपना एक अवार्ड वहाँ से लेके आऊँगी पक्का, क्योंकि जहाँ चाह है वहाँ राह है। मैं अक्सर अपने फ्रेंड्स वगैरह से भी कहती थी कि मेरी जर्नी यहाँ नहीं रुकी है, मैं इस अपनी जर्नी में जो मेरी यात्रा है, इस यात्रा में मैं आगे तक जाऊंगी और विदेश से भी एक ना एक दिन अवार्ड लेके आऊँगी। और ऐसा हुआ, मुझे दुबई से एक अवार्ड मिला। तो जहाँ चाहा है वहाँ रहा है। तो इसी तरीके से मैंने उस लड़के को समझाया, अगर तुम चाहते हो उस लड़की को हासिल करना कि वो तुम्हारी पत्नी बने, अगर तुम सच्चे दिल से उसको प्यार करते हो, तुम्हारे सच में मन में ऐसा है कि वो तो मेरी थी, मेरी है, मेरी ही रहे और वो मुझसे विवाह करे, मेरी पत्नी बने, उसका परिवार मुझे एक्सेप्ट करे, तो क्यों नहीं होगा? क्योंकि जहाँ चाहा है वहाँ राह है। यूनिवर्स भी देखती है कि आप अपनी किसी भी शिद्दत के पीछे कितना तगड़ा लगा हो। आपको पैसा चाहिए आपको मिलेगा, आपको नाम चाहिए आपको मिलेगा, आपको शोहरत चाहिए आपको मिलेगा, आप अच्छा घर चाहते हैं मिलेगी, आप प्रॉपर्टी चाहते हो आपको मिलेगी। लेकिन क्या है, मन को साफ रखना है, शिद्दत रखनी है, अपने आप को बिल्कुल मजबूत रखो। मुझे पूरा विश्वास है आज नहीं तो कल मेरा काम अवश्य होगा और मैं अपने इसी काम के ऊपर लगा हुआ हूँ या लगी हुई हूँ, तो आपका काम ज़रूर होता है। सिक्के से अपनी मनोरथ कैसे पूरी करेंगे, कैसे सिक्के का प्रयोग करना है, किस तरीके से सिक्के पे अपनी इच्छा को बोलना है। देखिए थ्री और सिक्स, थर्टी सिक्स नंबर बहुत ही वो होता है, लकीली होता है। हम अक्सर बोलते हैं कि किसी भी विश को छत्तीस बार बोलिए, किसी विश को छत्तीस बार लिख दीजिए, किसी विश को छत्तीस बार कह दीजिए, तो क्या होता है, थर्टी सिक्स नंबर एक यूनिवर्स का नंबर है, क्योंकि three plus six equal to nine होता है। और अगर थ्री मल्टी बाय सिक्स करेंगे तो थ्री मल्टी बाय सिक्स एटीन होता है, तो एटीन का भी एट प्लस वन नाइन ही होता है। आप छः और तीन को कहीं से जोड़ दीजिए, चाहे कहीं से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वो नाइन ही आएगा, नौ ही आता है। नौ नंबर यूनिवर्स का नंबर माना गया है हमेशा से। नौ नंबर को यूनिवर्स का नंबर माना गया है। ये मंगल देवता का भी नंबर माना गया है और इनफैक्ट ये हनुमान जी का नंबर भी माना गया है। कहते हैं नौ नंबर जो है इसमें दिव्य शक्तियाँ छुपी हुई हैं और इसमें अद्वितीय चीज़ें होती हैं। और अगर किसी बच्चे का जन्म नौ तारीख को है, सत्ताईस तारीख को है, सत्ताईस को है, नौ को है, अठारह तारीख को कोई बच्चा पैदा होता है तो उसको बड़ा शुभ भी माना जाता है, क्योंकि वो भी होल नंबर नाइन में आता है। Eight one plus nine, seven two plus nine या नाइन, नौ नंबर, अठारह नंबर, सत्ताईस नंबर, क्योंकि इसको जब जोड़ते हैं कहीं से भी तो ये नौ नंबर बनता है। तो ऐसे में ही आपको दो सिक्के लेने हैं और उन दो सिक्कों को आपको भगवान गणेश के मंदिर चले जाइए। अब गणेश जी का मंदिर इतना कॉमन है कि ये हर जगह होता है और इसकी गारंटी मैं इसलिए ले रही हूँ क्योंकि जब भी कोई सनातन धर्म में कोई मंदिर बनता है तो जब तक गणेश जी की प्रतिष्ठा ना हो मंदिर बनता ही नहीं है। तो गणेश जी की प्रतिमा किसी भी मंदिर के बाहर या अंदर की साइड जरूर होती है। किसी भी मंदिर में आप प्रवेश करेंगे, चाहे आप प्राचीन काल के किसी मंदिर में चले जाइए, वहाँ पर आपको देखने में आएगा कि सबसे पहले बाहर की तरफ ही भगवान गणेश की छोटा सा स्टैचू सही है, पर लगा जरूर होता है। भगवान गणेश के बिना मंदिर के बिना कोई मंदिर बन ही नहीं सकता। तो गणपति का ध्यान करते समय आपको बुधवार को या गणेश चतुर्थी महीने में दो बार आती है, उस टाइम सच्चे दिल से सच्ची प्रार्थना करते हुए आपको दो सिक्के लेने हैं दोनों ही सिक्के पे thirty six thirty six thirty six, छत्तीस छत्तीस बार अपने दिल की कामना बोलनी है। आप कह सकते हैं कि मेरी लॉटरी लग गई है, आप कह सकते हैं मेरे पास बहुत सारा पैसा आ गया है, आप कह सकते हैं मेरी शादी हो गई है, आप कह सकते हैं मुझे मेरा प्यार मिल गया है, आप कह सकते हैं कि मेरा अच्छा जॉब लग गया है, आप कह सकते हैं गणेश जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरे सारे कर्जे खत्म करने के लिए, गणेश जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरी नौकरी लगवा देने के लिए, गणेश जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरे पास पैसा देने के लिए, गणेश जी धन्यवाद, गणेश जी धन्यवाद। जो आपकी इच्छा है वो भगवान गणेश को आप करके बोलना है। इसी तरह से यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो आप बोलेंगे गणेश जी महाराज आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मेरा प्यार मुझसे बहुत प्यार करता है, आपकी कृपा से। थर्टी सिक्स टाइम आपको दोनों ही सिक्कों पे बोलना है। आप क्या करना है, दोनों सिक्के वहाँ पे उनके चरणों में चढ़ा देंगे छत्तीस छत्तीस बार बोल के, उसमें थोड़े से फूल छिड़क देना है। फूल कौन से छिड़केंगे? पीला, सफ़ेद, लाल। वैसे भगवान को लाल फूल ज़्यादा पसंद है, तो आप रेड फूल अगर चढ़ाओगे तो बहुत अच्छी बात है। फूल थोड़े से लगा कर गुलाब गुलाब के फूल या फिर कोई और जो है जैसे गेंदा वेंदा कुछ भी आपको जो नॉर्मल मिल जाए, मतलब कि कोई भी फूल मिल जाए। अगर फूल ना हो, गर्मी बहुत है, आप ऐसे एरिया में रहते हो जहाँ पर इतनी गर्मी पड़ती है कि फूल तो क्या पत्ती भी नसीब नहीं होती, तो ऐसे में आप हरे रंग का कोई पत्ता भी चढ़ा दोगे तो वो फूल समझा कर। ऐसे बहुत से बीहड़ क्षेत्र हैं जहाँ पे फूल नहीं होता। अब मेरा वीडियो तो पूरी दुनिया में लोग देखते हैं, तो ऐसे में अगर आपके पास फूल नहीं है तो आप पत्ता भी लगा सकते हो। ऐसा लगाकर वहाँ पे बोल के थोड़ी देर ओम गणेश जी का जय गणेश जी, ओम श्री गणेशाय नमः का जाप कर लो, पंद्रह बीस पाँच मिनट दस मिनट जितना आप बैठ सकते हो। एक सिक्का वहाँ पर रखा है, छोड़ दोगे, गुल्लक में डाल देना भगवान की, या भगवान के पैरों में छोड़े छोड़ देना, लेकिन दूसरा सिक्का आप उठा के ले आओगे वहाँ से, ठीक है। अब दूसरा सिक्का जो आप उठा के आए हो उसका क्या करना है वो मैं अभी आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले रितेश चाहते हैं, उनकी मैसेज आया है, उसने कहा दीदी मेरी मनोकामना। देखो, हम किसी ने मुझसे पूछा था कि आप लोगों के नाम जो हैं यूट्यूब पर डिस्क्लोज कर देते हो, बता देते हो, तो हम सिर्फ उन्हीं लोगों का नाम बताते हैं जो हमसे रिक्वेस्ट करते हैं, क्योंकि मेरा जो एक वीडियो है एक बार, दो बार, छः बार, दस बार, चालीस बार, सौ बार, दो हज़ार बार, पाँच हज़ार बार, एक लाख बार तक देखा जा सकता है। तो जब हम किसी का नाम, किसी की wish बोलते हैं तो जितनी बार मेरा वीडियो चलेगा उतनी बार उसकी wish रिपीटेशन में आती है। तो बहुत सारे लोग मुझसे अपनी wish इसीलिए बुलवाते हैं क्योंकि अगर मेरा वीडियो, जैसे उनसे मैं कहूँगी कि आप अपनी wish को रोज़ बोलो, अब वो बेचारे कभी बोलते कभी भूल भी जाते हैं, लेकिन मैंने एक बार अपना वीडियो में डाल दिया, मेरा वीडियो तो आजकल परसों नरसों जब तक यूट्यूब पे पड़ा रहेगा कहीं ना कहीं कोई ना कोई पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं कोई चला ही देगा, किसी भी दुनिया के कोने में चले पर चलेगा ज़रूर। तो उसकी जो इच्छा है, जो उसकी मन की इच्छा है, वो भी वहाँ पे रिपीट होती जाएगी। जैसे अभी जैसे मेरे पास मैसेज आया, रितेश चाहते हैं कि उनकी गवर्नमेंट जॉब लग जाए और मनपसंद लड़की से शादी हो जाए। अब ये मैंने भगवान को wish करी है कि हे भगवान गणपति महाराज कृपा कर दीजिए कि रितेश की एक अच्छी शादी हो जाए जिससे वो चाहता है और सब गवर्नमेंट जॉब भी हो जाए। अब मैंने ये wish छोड़ दी है, तो जितनी बार मेरी ये वीडियो चलेगी उतनी बार में ये wish भी चलेगी, तो उसका काम कभी ना कभी तो पूरा हो ही जाएगा। इसी तरीके से मानसी है, वो रक्षित से शादी करना चाहती हैं और चाहती है रक्षित उनकी ज़िंदगी में वापस आ जाए। इसी तरीके से एक लड़की है जिसका नाम है निधि ढिंगरा, वो अनमोल को चाहती हैं कि अनमोल उनकी ज़िंदगी में वापस आ जाए। और मधु हैं, वो स्वस्थ हो, उनको सुंदर सा प्यारा सा बच्चा हो, वो अमेरिका में रहती हैं, वो उनकी इच्छा पूरी हो। और जो भी जिसकी भी जायज़ दुआएं हैं, जायज़ इच्छाएं, जो भी अपना काम चाहते हैं, उन सभी की इच्छाएं पूरी हो, ऐसी मैं भी कामना करती हूँ। तो मेरे तीन यूट्यूब के चैनल हैं, Maa Laxmi Jyotish By Sandhya Saxena, doctor astro Sandhya Saxena, psychic reader doctor Sandhya Saxena, तीन चैनल है। तीनों चैनल को जाकर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। इतना वीडियो, इतना वीडियो पड़ा है कि आपको मेरे पास आने की जरूरत नहीं है, आप वीडियो से ही उपाय कर सकते हैं। और इसके साथ साथ में जो तीसरी चीज़ है वो ये है इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम में भी बहुत सारा भरपूर मैसेजेस पड़े हैं, मतलब बहुत सारे वीडियोस पड़े हैं, आप जिसको चाहे कर लो, आपकी इच्छा पूरी होगी, ना का तो सवाल ही नहीं। फिर भी अगर आपको कलेश लगता है कोई ज़िंदगी का, इतनी मेहनत करने के बाद मेरा काम नहीं हो रहा, तब आप मेरे से बात कर सकते हैं, मैं आपकी इच्छा को पूरी करने की कोशिश करूंगी, लेकिन अपने नंबर का वेट कीजिएगा क्योंकि बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं, बहुत कॉल्स आते हैं। तो आपने एक सिक्का तो वहीं छोड़ दिया था, अब दूसरा सिक्का आपको उठा के अपने साथ लेके आ जाना है और उसको आप अपने पास रखेंगे, अपने एकदम करीब दिल के। रात को सोने से पहले थर्टी सिक्स टाइम जो वही इच्छा जो आपने गणेश जी की मंदिर में बोली थी, वही सेम इच्छा आप इस सिक्के पे डेली रात को सोते समय बोलोगे, छत्तीस बार बोलोगे और भगवान से प्रार्थना करोगे कि हे भगवान श्री गणपति महाराज, आपकी कृपा से मैं बहुत खुश हूँ, मेरा काम हो गया है, मेरा अपना खुद का घर बन गया है, मेरा घर बन गया है, या मेरा प्यार मेरे पास लौट आया है, या मुझे मेरा पति जान से ज़्यादा प्यार करता है, या मेरा बेटा मुझे बहुत प्यार करता है, या मेरी अच्छी शादी हो गई है, या मेरे को बहुत सारा धन की प्राप्ति हो गई है, या मेरी संपत्ति बन गई है। जो भी आपकी इच्छा थी उसको थर्टी सिक्स टाइम उस सिक्के पे रोज़ रात को बोलकर फिर तकिए के नीचे रख के सो जाओगे और फिर सुबह उस तकिए को उठा, सिक्के को उठा के किसी सेफ जगह पे रख देना। बस इतना ही करना है। आप देखेंगे धीरे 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 आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। जब आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी तो वो आखिरी सिक्का जो दूसरा सिक्का है उसको भी उठा के भगवान गणेश के गुल्लक में डाल के आ जाना। तो छोटा सा प्रयोग इसे कर लीजिएगा और जब इच्छा पूरी हो जाए तो भगवान गणेश का लड्डुओं का प्रसाद चढ़ा देना, दो चार लोगों को बांट देना। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलेगी। किसी को कोई समस्या आ रही हो लाइफ में तो मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकता है। आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो। हर हर महादेव। धन्यवाद।